तो दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है एक नए टॉपिक के साथ। और दोस्तों जो आज का हमारा टॉपिक है वो काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक है और बहुत ज्यादा इंटरव्यू में पूछा जाता है। जो भी लोग Planning में, costing, बजटिंग, एस्टिमेशन में काम करते हैं उन लोगों के लिए ये टॉपिक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज का हमारा टॉपिक का नाम है how to track a budget. दोस्तों ये आपको सभी को सुना होगा कि हमारा एक कंस्ट्रक्शन में या फिर कोई भी काम हो, हमारा उस काम को करने के लिए हमारा एक प्लान्ड बजट होता है, ठीक है। तो जो बजट होता है उसको हम पहले बनाते हैं, फिर उसे ट्रैक भी करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि हम उस बजट को ट्रैक करते क्यों हैं। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट काम है कि ये हमें पता होना चाहिए कि जो हम बजट बना रहे हैं कंस्ट्रक्शन किसी भी साइट के लिए, किसी भी कोई एक्स काम करने के लिए जो बजट बना रहे हैं, तो हमें ये पता होना चाहिए हम उसे ट्रैक क्यों कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिसका के आंसर हम आपको देंगे इस वीडियो के थ्रू कि हम बजट को ट्रैक क्यों करते हैं और कैसे करते हैं। दूसरा, जो हमारे कुछ ट्रैकिंग के मेथड्स होते हैं, जैसे एक हमारा एक्चुअल मेथड होता है ट्रैक करने का, एक थ्योरेटिकल मेथड होता है ट्रैक करने का, वो हम आपको बताएंगे विद एग्जांपल कि कैसे कैसे हम बजट को ट्रैक करते हैं थ्योरेटिकली और एक्चुअल, जो हमारी planned value और earned value या फिर हमारी जो एक्चुअल वैल्यूज होती हैं। और इसके साथ साथ जो कि मैंने अभी आपको बताया कि हमारी जो तीन टेक्निकल टर्म्स होती हैं इसमें, first is planned value, second is earned value and third is actual value, actual cost. इन तीनों के बारे में हम आपको बताएंगे। इनमें लोगों को बहुत कंफ्यूजन होती है कि planned value क्या होती है, earned value क्या होती है और actual cost क्या होती है एग्जैक्टली बजट के अंदर। तो क्योंकि काफी सारे इंटरव्यू में पूछा जाता है कि planned value और एक्चुअल वैल्यू क्या होती है एंड earned value क्या होती है, तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं उसमें बताने में कि हमारी ये प्लान्ड होती है, एक्चुअल होती है और ये हमारी earned value होती है। तो इस वीडियो के थ्रू हम आपको यही बताएंगे कि बजट को ट्रैक कैसे करेंगे, क्यों करेंगे, क्या क्या इसके मेथड्स हो सकते हैं और जो हमारे कुछ टेक्निकल टर्म्स होते हैं इनका रेलेवेंस क्या होता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक। तो दोस्तों टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं सबसे पहले आपको बताता हूं तीन कॉस्ट के बारे में जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया था। उसमें सबसे पहली है मेरी प्लान्ड कॉस्ट। इसको हम BCWS भी बोलते हैं। इसका फुल फॉर्म जो होती है वो होती है budgeted cost of work schedule. दोस्तों जैसे कि इसकी जो फुल फॉर्म है वो ऑटोमेटिकली बता रही है इसका मतलब क्या होता है। किसी भी प्रोजेक्ट का बजटेड जो प्लान्ड कॉस्ट होती है, फॉर एग्जांपल अगर मैंने कोई भी एक एक्स प्रोजेक्ट पकड़ा हुआ है और उस प्रोजेक्ट एक्स को करने के लिए मेरी वाई करोड़ जो costing आएगी, तो ये मेरी प्लान्ड कॉस्ट है। तो जैसे कि ये नाम भी बता रहा है कि प्लान्ड कॉस्ट, जो मैं अपनी कॉस्ट को प्लान करूंगा उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को करने के लिए, वो मेरी प्लान्ड कॉस्ट होती है और उसको BCWS भी बोलते हैं, ठीक है। सेकंड और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट और कंफ्यूजिंग वाली है earned value. दोस्तों ये बहुत ही कंफ्यूजन पैदा करती है क्योंकि नॉर्मली लोगों को प्लान्ड और actual cost के बारे में पता होता है, earned value के बारे में नहीं पता होता है। तो मेरा जो आज का मोटिव है आपको earned value के बारे में बताने का भी है। तो दोस्तों ये जो हमारी earned value होती है उसको हम BCWP भी बोलते हैं, जिसका कि मतलब होता है budgeted cost of work performed. मतलब जो हमने प्लान किया था उस काम को परफॉर्म्ड हो जाने के बाद उसकी जो बजटेड कॉस्ट होती है वो earned value कहलाती है। मतलब अगर मैंने फॉर एग्जांपल, मैं इसको ऐसे समझाता हूं आपको कि अगर मेरा फॉर एग्जांपल कोई भी एक टास्क है जो 100 रुपीज का मेरा प्लान्ड है, ठीक है, और ये मेरा जो प्लान्ड है वो एक दिन का ड्यूरेशन है, इसका जो ड्यूरेशन है वो 1 डे है। अब क्या होता है कि एक दिन के बाद मुझे पता लगता है कि मेरा जो काम है वो 40% के अप्रोक्सीमेटली अचीव हुआ है, ठीक है। तो जब 40% मेरा काम अचीव हुआ है तो उस पर्टिकुलर टास्क की जो ईवी earned value होगी वो 40 रुपीज होगी, क्योंकि जैसे कि इसका नाम बोल रहा है budgeted cost for work perform, जो भी मेरा वर्क परफॉर्म्ड हो गया है उसकी बजटेड कॉस्ट को हम earned value बोलते हैं, ठीक है। Then तीसरी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है actual cost. Actual cost को हम ACWP भी बोलते हैं, जिसका की फुल फॉर्म होती है actual cost of work performed. दोस्तों जैसे कि इसका नाम भी बोल रहा है actual cost, इसका अर्थ ये होता है कि जो भी हमने काम प्लान किया है, काम हो जाने के बाद उस काम को होने में कितना पैसा लगा है, कितना एक्चुअल पैसा लगा है, वो हमारी actual cost होती है। अगर फॉर एग्जांपल अगर मेरी जो बजटेड planned value थी वो YX थी और जो मेरी एक्चुअल पैसा लगता है प्रोजेक्ट में वो Y लगता है, तो मैं यहां पर बात कर रहा हूं actual cost की जो कि मेरी Y है, क्योंकि मेरा जो काम एक्चुअल में हुआ है, जो परफॉर्म हो गया है, उसको लगने के लिए actual cost भी मेरी होगी, क्योंकि जो प्लान्ड और एक्चुअल हमेशा एक वेरिएशन आएगा। तो जो actual cost होती है वो हमारी actual cost कहलाती है, जो पैसा हमारे प्रोजेक्ट में लग चुका होता है। इसके बाद एक टर्म और होती है जिसको हम बोलते हैं cost perfomance index, इसको हम CPI भी बोलते हैं। आप में से काफी लोगों ने इसका नाम सुना भी होगा। तो उसका बड़ा सिंपल सा कैलकुलेशन होता है इसको निकालने का। CPI का जो फॉर्मूला होता है वो होता है CPI is equals to earn value divided by actual cost. Earn value को जब हम actual cost से डिवाइड करते हैं तो हमारा CPI index निकलकर आ जाता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इस पर्टिकुलर चीज से planned cost, earned value and actual cost निकलकर आ जाएगी और आपको इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगी, ठीक है। अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं जो कि हमारा मेन टॉपिक था कि why to track the project budget, कि जो प्रोजेक्ट का बजट होता है हम उसको ट्रैक क्यों करते हैं। तो देखो दोस्तों, इसका सबसे सिंपल सा आंसर होता है कि प्रोजेक्ट जो हमने कोई भी हमारा कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट है या फिर XYZ कोई भी प्रोजेक्ट है, उसकी जो costing होती है उसको ट्रैक करने का हमारा जो तात्पर्य होता है वो ये होता है कि हमें पता लगाना होता है कि जो हमारा प्रोजेक्ट है वो अंडर बजट बन रहा है या ओवर बजट बन रहा है।
अगर आप बजट को ट्रैक नहीं करेंगे तो अब आपको पता ही नहीं लगेगा कि प्रोजेक्ट आपका अंडर बजट बन रहा है कि ओवर बजट बन रहा है। ठीक है, ये इसका मेन मोटिव होता है प्रोजेक्ट की कॉस्ट को ट्रैक करने का, बजट को ट्रैक करने का। अब हम आते हैं इसके तरीके क्या क्या होते हैं। ठीक है, तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसके दो तरीके होते हैं, एक हमारा थ्योरेटिकल मेथड होता है और एक हमारा एक्चुअल मेथड होता है। अब इसका मैं एग्जांपल बताता हूं आपको। कंसिडरिंग कि मेरी प्रोजेक्ट की जो कॉस्ट है वो 100 करोड़ रुपए है, कोई भी मेरा एक प्रोजेक्ट है, एक्स प्रोजेक्ट है, उसकी कॉस्ट 100 करोड़ है और उसके बाद इसका जो ड्यूरेशन है, जो टाइम टेकन है हमारा, वो 2 साल है। मैं एक आइडियल कंडीशन मान के चल रहा हूं, मेरे प्रोजेक्ट का जो प्रोजेक्ट की कॉस्ट है वो 100 करोड़ है और जो ड्यूरेशन है वो 2 ईयर्स है। ठीक है, अब देखिए मेरा एक साल प्रोजेक्ट का निकल जाता है, एक साल के बाद मैं उस कॉस्ट को ट्रैक करता हूं। अब ट्रैक करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा कि देखिए मैं निकालता हूं वर्क डन वैल्यू या फिर मेरी कॉस्ट इनकर्ड, कि मेरा एक साल तक काम होने के लिए मेरी कितनी कॉस्ट लग गई प्रोजेक्ट में कंप्लीट करने के लिए। ठीक है, तो मैं जब कॉस्ट इनकर्ड निकालता हूं, जो मेरा पैसा खर्च हुआ है प्रोजेक्ट पर, अगर मैं निकालता हूं तो वो मेरे यहां पर costing आती है फॉर एग्जाम्पल 40 करोड़। ठीक है, तो देखिए अब मैं थ्योरेटिकली बात करूं तो थ्योरेटिकली मेरा 100 करोड़ का बजट था और उसमें से 40 करोड़ मेरा लग गया फर्स्ट ईयर में, जो मैंने फर्स्ट ईयर में निकाला है। तो मेरे पास जो रुपीस बचते हैं वो रुपीस 60 करोड़ बचते हैं। देखिए ये थ्योरेटिकल मेथड है कि मैंने इसमें से इसको माइनस कर दिया तो मेरा थ्योरेटिकल आंसर निकल कर आ गया दोस्तों। लेकिन ये एक बहुत ही नेगेटिव अप्रोच होती है, इससे आप कभी भी अपने बजट को अंडर है या ओवर है वो चेक नहीं कर पाएंगे। रीजन बीइंग कि जब 40 ये है और 60 ये है तो 40 प्लस 60 वो 100 ही हो जाएगा। तो आपको ये पता ही लगेगा कि आपका प्रोजेक्ट ओवर बजट है या फिर अंडर बजट है। ये आपको पता लगाने के लिए इसका एक अलग मेथड होता है, वो मैं आपको बताता हूं। तो उसमें जो सेकंड मेथड है, जो एक्चुअल मेथड की हम बात कर रहे हैं, उस मेथड में क्या होता है कि आफ्टर कंप्लीशन ऑफ 1 ईयर हम कॉस्ट इनकर्ड निकालते हैं, जो कि मैंने आपको बताया वो 40 CR हमारा काम हो गया 40 CR का। अब मेरे पास एक साल टेन्योर बचा हुआ है और एक साल में मुझे जो थ्योरेटिकल कॉस्ट है वो 60 करोड़ से जो बचती है। लेकिन मुझे इसमें 60 करोड़ ऐसे नहीं निकालना होगा, मुझे क्या करना होगा, मुझे जो मेरा बैलेंस काम बचा हुआ है, जो आपका प्रोजेक्ट पर बैलेंस काम है, मुझे वो कैलकुलेट करना होगा। उस कैलकुलेट करने के लिए मुझे क्या करना होगा, उसमें जो मेरे प्रेजेंट रेट चल रहे हैं प्रोजेक्ट के आफ्टर कंप्लीशन ऑफ 1 ईयर, जो प्रेजेंट रेट है वो मुझे डालने पड़ेंगे, क्योंकि जो मेरा प्रोजेक्ट है वो एक साल अभी और चलेगा आगे। तो जो प्रेजेंट रेट चल रहे होंगे आपको उससे बनाना पड़ेगा, आइदर वो प्रेजेंट रेट लेबर के हों चाहे मटेरियल के हों, उसके हिसाब से आप अपने बैलेंस की बैक कैलकुलेशन करेंगे।
ठीक है, बैक कैलकुलेशन करने का फायदा क्या होगा आपको, जब आप बैक कैलकुलेशन करेंगे तो जो 60 करोड़ फिगर आपका निकल कर आया था ये एग्जैक्टली 60 करोड़ नहीं आएगा। ये जो मेरा फिगर है ये हमेशा या तो इससे कम आएगा या इससे ज्यादा आएगा। बहुत ही आइडियल कंडीशन हो 60 करोड़ आएगा, अनटिल अनलेस वो कभी भी 60 करोड़ नहीं आएगा। कंसिडरिंग कि वो कितना आएगा, तो वो या तो 55 करोड़ आ सकता है या 56 या 59, समथिंग लाइक that, ठीक है, इतना आ सकता है। या फिर वो जो बजट मेरा बचा हुआ है वो 65, 68 या 70 CR तक आ सकता है, depending on the present rate, कि प्रेजेंट रेट क्या है, मेरी लेबर के चार्जेस क्या क्या, कुछ हाइक हुआ है या फिर जो मेरा मटेरियल है उसमें कोई मेजरली हाइक हुआ है। तो ये हम निकालेंगे इससे कि ये हमारा किस किस बैक कैलकुलेशन निकालेंगे, हमारा कितना पैसा लगने वाला है। दोस्तों अब देखो, ये जो बैक कैलकुलेशन का फायदा वो ऐसे है, कंसिडरिंग कि आपका 40 करोड़ रुपए खर्च हो चुका था मेरा, ठीक है, 40 करोड़ खर्च हो चुका था, प्लस अब मैंने बैक कैलकुलेशन की तो मेरा 55 करोड़ रुपए और लगेगा, तो 55 मैंने ऐड कर दिया, तो दोस्तों ये मेरा 95 CR आ जाता है, जो कि मेरा प्लान्ड बजट था वो 100 CR था, तो 100 माइनस 95 5 CR, तो मेरा जो project budget है वो अंडर बजट है। ठीक है, जो हम जो ट्रैकिंग कर रहे थे बजट की वो इसलिए कर रहे थे। अब देखिए यहां मुझे पता लग गया कि मेरा प्रोजेक्ट अंडर बजट है और मैं अपने मैनेजमेंट को, अपनी कंपनी को बता सकता हूं कि जिस प्रोजेक्ट पे हम काम कर रहे हैं आफ्टर कंप्लीशन ऑफ 1 ईयर वो प्रोजेक्ट हमारा अंडर बजट काम कर रहा है और हमारा काम वो 95 CR में हो जाएगा। अगर यही वो प्रोजेक्ट मेरा 70 करोड़ में होता है तो 40 plus 70 which is equals to 1110 CR, but मेरा जो बजटेड अमाउंट था वो 100 CR था और ये 110 CR हो गया, तो मेरा बजट एक 10 करोड़ से बढ़ जाता है और मेरा प्रोजेक्ट जो है वो ओवर बजट है। तो दोस्तों इसको जो ट्रैकिंग की जो सबसे बेस्ट एक्सरसाइज होती है वो हमारी होती है कि हमें इसको क्वार्टरली बेसिस पे ट्रैक करना चाहिए, क्योंकि क्वार्टरली बेसिस पे ट्रैक करने से क्या होता है, हमारे पास जो एक डेटा की एक्यूरेसी होती है वो बहुत अच्छी आ जाती है और हम इसको बहुत अच्छे से अपने मैनेजमेंट को प्रेजेंट भी कर पाते हैं। तो ये हमारा प्रोजेक्ट ट्रैकिंग का रीजन है कि हम क्यों करते हैं और कैसे करते हैं, ये मैंने आपको बताया। ठीक है, अब देखिए ये जो मैं आपको अभी बता रहा हूं कि over budget and under budget, दोस्तों ये 90% केसेस में हमारा प्रोजेक्ट हमेशा ओवर बजट होता है, क्योंकि जो प्रोजेक्ट्स होते हैं हमारे 2, 3, 4 साल 5 साल के टेन्योर के होते हैं और उस टाइम पर हमारा जो मटेरियल है, मैन पावर है, उसके प्राइसेस बढ़ते रहते हैं और उसी के रीजंस की वजह से हमारा प्रोजेक्ट ओवर बजट होता है। बहुत ही रेयर केसेस में ही हमारा प्रोजेक्ट अंडर बजट कंसिडर होता है। तो दोस्तों ये मैंने आपको बताया कि हमारा प्रोजेक्ट कैसे हम ट्रैक करेंगे कि वो अंडर बजट है या ओवर बजट है। अगर इसके अलावा भी आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको वहां पर इस चीज के लिए आंसर दे दूंगा कि वो हमने कैसे कैलकुलेट किया है।
दोस्तों इसी के साथ साथ मैं आपको बताता हूं कि हमारा जो अगर कोई प्रोजेक्ट अंडर बजट है या ओवर बजट है उसके रीजंस क्या क्या हो सकते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ये भी काफी इंटरव्यूज में पूछ लिया जाता है। तो दोस्तों इसका सबसे पहला जो और मेजर रीजन होगा वो होगा इंक्रीज इन मटेरियल प्राइस। अगर मेरा प्रोजेक्ट में जो मटेरियल लग रहा है उसका प्राइस इंक्रीज हो जाता है तो मेरा प्रोजेक्ट का बजट इंक्रीज हो जाएगा। और यही अगर प्रोजेक्ट में जो मटेरियल कंज्यूम हो रहा है उसका प्राइस डिक्रीज हो जाता है तो मेरा जो प्रोजेक्ट का बजट है वो डिक्रीज हो जाएगा। ठीक है, पहला पॉइंट ये है। सेकंड है change in drawing oblique specs. दोस्तों अगर मेरे प्रोजेक्ट के मिडिल में कोई भी स्पेक्स हम रिवाइज करते हैं या फिर कोई हाई एंड स्पेक्स में जाते हैं या फिर लो एंड स्पेक्स में जाते हैं या फिर कोई हमारा चेंजेस इन ड्राइंग होता है तो हमारा प्रोजेक्ट ऊपर या नीचे जा सकता है, अंडर या ओवर बजट हो सकता है। अगर मेरे स्पेक्स हमने लग्जरी लेवल पर लगा देते हैं तो वो हमारा प्रोजेक्ट ओवर बजट हो जाता है, और अगर हम स्पेक्स में थोड़ा सा लेस कर देते हैं तो प्रोजेक्ट हमारा अंडर बजट हो जाता है। थर्ड मेन रीजन है इसका मैन पावर चार्जेस। दोस्तों जो हमारी मैन पावर लेबर काम कर रही होती है साइट पर, उसके रेट रिविजन्स होते रहते हैं, उसकी वजह से हमारा जो प्राइस है प्रोजेक्ट का बजट का वो ओवर बजट चला जाता है। ठीक है, तो दोस्तों इसमें हमारे जो चांसेस हैं वो ओवर जाने की होते हैं, अंडर का चांसेस बहुत रेयर होते हैं। रीजन बीइंग कि जो लेबर के चार्जेस हैं वो over a period of time बढ़ते ही हैं, वो कम नहीं होते हैं, इसीलिए इसमें बढ़ने का चांसेस ज्यादा रहते हैं। तो इस वजह से भी हमारा प्रोजेक्ट ओवर बजट हो जाता है। और सबसे चौथा जो और आखिरी आइटम है वो है आइटम एडिशन। अगर मेरे बजट में कोई भी आइटम मिस हो जाता है, कोई भी आइटम मेरा मिसिंग है और उसको हम बाद में एड ऑन करते हैं बजट में, तो भी मेरा प्रोजेक्ट का बजट जो है वो ओवर चला जाता है। या फिर अगर कोई आइटम हम उसमें से माइनस कर देते हैं स्पेक्स में चेंज करके तो मेरा बजट माइनस चला जाता है। अदरवाइज मोस्टली आइटम एडिशन ही ज्यादा रहते हैं तो हमारा जो बजट है वो ओवर चला जाता है इसकी वजह से। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको इसमें जो बजट के ट्रैकिंग के रिगार्डिंग कुछ जो क्वेरीज हैं वो काफी हद तक सॉल्व हो गई होंगी। इसके अलावा अगर आपको कोई कंफ्यूजन है, कोई और मुझसे पूछना है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में जाके मुझसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज का ये वीडियो हम यहीं खत्म करते हैं। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें एंड आप अपने जूनियर्स सीनियर्स को भी बताएं इस चैनल के बारे में और इन वीडियोस के बारे में, जिससे कि वो भी इस चैनल के through information and knowledge gain कर सकें।